हेलो फ्रेंड्स, जब कभी घर में सब्जी ना हो और कुछ अलग खाने का मन हो तो इस chana dal sabji को ट्राई कर सकते हैं। इसे मैंने बिना प्याज के बनाया है। तो चलिए मसाले देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो इंच दालचीनी का टुकड़ा, पाँच छः लौंग, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और थोड़े से मैंने काली मिर्च लिए हैं, दस बारह काली मिर्च है। साबुत धनिया दो चम्मच, जीरा मैंने लिया है एक चम्मच, एक चम्मच सरसों, यहाँ पे आप राई भी ले सकते हैं, चार लाल मिर्च लिया है और दो तेज़पत्ते, थोड़े से हींग। तो सबसे पहले हम इन सभी मसालों को हल्का रोस्ट करेंगे। तो सरसों को छोड़कर हम सभी मसाले तवे पर डाल देंगे। नमी निकलने तक ही इन मसालों को भूनेंगे, जिसमें इसमें अच्छा सा क्रंच आ जाए और ये मसाले अच्छे से महीन पीस जाएं। तो इन मसालों को हम जार में डालेंगे और इनका एक बारीक पाउडर बना लेंगे। इसके साथ ही हम इसमें नमक भी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच नमक लिया है। सरसों भी इसके साथ डालेंगे और आधी छोटी चम्मच हल्दी डाल देंगे। इन्हें बारीक पीस लेंगे। तो मैंने इसे बारीक पीस लिया है। एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे ये मसाले अच्छे से फूल जाएं। इन्हें मिक्स करने के बाद हम इन्हें ढक कर एक तरफ रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी chana dal लिया था, इसे मैंने भिगो लिया है तीन चार घंटे के लिए और तीन चार घंटे बाद इन्हें अच्छे से धुल कर साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद हम इन्हें जार में डालेंगे। इसके साथ ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। यहाँ पर मैंने अजवाइन लिया है आधी छोटी चम्मच, इसे भी डाल देंगे। दो हरी मिर्च इसे मैंने काट कर डाल दिया है। और अब हम लेंगे लहसुन की कलियाँ, पाँच छः लहसुन की कलियाँ ले लेंगे और इसमें हम एक इंच अदरक का टुकड़ा छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर डालेंगे जिससे ये अच्छे से पीस जाएं। थोड़ा सा पानी हम डालेंगे इसमें। अब हम इनका एक दरदरा पेस्ट तैयार करेंगे। तो मैंने इसे तैयार कर लिया है। एक प्लेट में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद हम इस पेस्ट को इस प्लेट में निकाल लेंगे। चम्मच से हम एक बराबर इन्हें चारों तरफ फैला लेंगे। मैंने यहाँ कढ़ाई में एक गिलास पानी डालकर गरम कर लिया है। गरम होने के बाद इसमें हम जाली रखेंगे। तो मैंने यहाँ दूध वाली जाली रखी है, इसके ऊपर मैं ये प्लेट रख दूँगी। इसे हम भाप में पकाएंगे। इसे रखने के बाद हम इसे ढककर 10 मिनट तक पका लेंगे। 10 मिनट बाद हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें निकाल कर हम ठंडा कर लेंगे।
पूरी तरह से ठंडा होने के बाद हम इन्हें काट लेंगे। जिस भी शेप में आपको पसंद हो उस शेप में आप काट सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बर्फ़ी की शेप में काट रही हूँ, चौकोर शेप में भी काट सकते हैं। तो इस तरह से बहुत आसानी से ये बन जाते हैं और इनके इस तरह के पीसेस निकल जाते हैं। मैंने यहाँ पैन में ऑयल गरम कर लिया है। थोड़ा मैंने ज़्यादा ऑयल डाला है जिससे इन्हें फ्राई कर सकें। कम ऑयल में भी इन्हें आप तल सकते हैं। तो ऑयल गरम होने के बाद हम इसमें एक एक करके डाल देंगे। इन्हें हम गोल्डन होने तक सेकेंगे। जब ये हल्का गोल्डन हो जाए तब हम इन्हें निकाल लेंगे। इसमें ऑयल बिल्कुल भी अब्जॉर्ब नहीं करता है। फ्रेंड्स, आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ज़्यादा ऑयली बन रहा है, बट इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं, आप देख सकते हैं। जो एक्स्ट्रा ऑयल है हम उसे निकाल लेंगे और यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल रखा है। अब हम इसमें हींग डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधी छोटी चम्मच हींग डाला है। आधी चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इन्हें हल्का भून लेंगे। भुनने के बाद हम इसमें जो मसाले पीस कर रखे थे वो इसमें डाल देंगे। इन मसालों को हम एक मिनट तक और भूनेंगे, जिससे सरसों के साथ और भी मसाले अच्छे से भून जाएं। तो यहाँ पर मैंने मसालों को भून लिया है, ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद हम इन्हें दो मिनट तक और भूनेंगे, जिससे टमाटर अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पर टमाटर गलने के लिए मैंने मसाले वाला जो कटोरी था उसमें थोड़ा सा पानी डाला है और उसमें सब्जी में हम डाल देंगे। इन्हें ढककर हम दो मिनट तक और पकाएंगे, जिससे टमाटर गल जाएं। दो मिनट बाद टमाटर अच्छे से गल गए हैं। थोड़ा सा पलटे की हेल्प से इन्हें दबाते जाएं। यहाँ पर मैंने प्याज नहीं डाला है, इसलिए ग्रेवी गाढ़ी करने के लिए मसालों में टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, जिससे ग्रेवी गाढ़ी बनेगी और उसका टेस्ट भी अच्छा आएगा। मसाले अच्छे से भुन गए हैं, ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी मैं इसमें डेढ़ गिलास डाल रही हूँ। मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इन्हें ढककर दो मिनट तक उबाल आने देंगे। दो मिनट बाद ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें चने की दाल का जो बर्फ़ी बनाकर रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पर मैंने अभी ग्रेवी को पतला ही रखा है। जब हम चने की दाल की ये बर्फ़ी डालते हैं और सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी होती है तो ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है, इसलिए हम इस सब्ज़ी में थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालते हैं। तो यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी लिया था एक चम्मच, इसे हम क्रश करके डाल देंगे।
कसूरी मेथी की जगह आप धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं, बट वो सब्जी बनने के बाद डालें। तो देखिए एक मिनट बाद आ, ये ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है और सब्जी तैयार है। चने की दाल की सब्जी तैयार है। रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।